हेलो एवरिवन होप सो तड़ी त्यारी बहुत वदिया चल दी हो एगी ते आज दे इस लेक्चर दे वेच आप 40 MCQ जड़े बेसिक अफ लेक्टर कल एंजिनरिंग दे बेस्ट ने एदे वेच अपने बेसिक कंसेप्ट दे भी आऊंगे आज दे इस लेक्चर दे डिसकस करांगे ते कोशिच करया करो के एंसी क्यूज नाल नाल कर दे रहो ते जिथे कोई प्रावलम हों दी या तो दी कमेंट कर दे रहो जड़े एंसी क्यूज दा नहीं पता चल दा उन दे नाल की होएगा मैं सेपरेट टॉपिक जड़ा ना जड़े व्यक्खन नों लग देने के क्वेश्चन सिद्धे सिद्धेने बट ओदे वेच कोई ने कोई कोई मतलब उन्हाने लूपोर्ड रख्या होंदा है ठीक है ते स्टार कर दे आपां आज दे फर्स्ट क्वेश्चन तो हों तक आपां 210 MCQs कर लेने जड़े स्टूड अज ने काल वेख लांगे परसों भी एख लांगे ते ओ अजए उत्ता ही खड़े होंगे सो ये तुसी एक्जाम नोगा परपेर करना करना एक तीच्छा लिया आया जाया है के त्यारी करनी है इस एक्जाम क्लियर करना है कि ठीक है न एक्चुली अपां कई बर ही काला कर है लाक दी के लाक लाक की उन्त अजाए लाक बेसीकली जो प्रैपरेशन जडिक तुह उन कर देवे जै ठीक ना प्रैपरेशन प्लस उपर्चुन्टी जडिता झान मेलियग यह जो यह जो दुन्नों मेल सबील करें ज़िए जिन्दियाने यह दो यह मतलब सब्सक्राइब ब लिए बट एक्जाम क्लियर कीता उधी प्रेपरेशन भी आगी ही ते उनूं मौका भी मिले आए चिन्ना मर्जी तड़ अलाकत एज होवे जिन्नी मर्जी किस्मत ना डिवदिया होगे जिन्नी दर तक तक तड़को मौका ही नहीं तो उसी गजाम ने क्लियर कर सके लुगे उन होन्म एक्जाम्य करनी है प्रोप्र यह करनी है तो चैसा कि कोशिश म Fermi रखो शुद üमने क्या इसथे नुबर कार्ज होगे 2019 शुद्ध मैं दि शौन करि लिख जान अनूं दो मीने दे करीब हो गए लेक्चर देलिवर करते हैं उदे विच पहला में कंसेप्ट भी करवाए या फिर उस्तों बाद निमेरिकल्स भी करवाए या नेक्स एमसी क्यूज भी करवा रहा है वहां तो जिनने उन्हें लेक्चर भी टेंट कर ले हो काफी वधिया एस्टम लेवल ते बैठा हुएगा तो लक्ते ना लक्त नू दो चीज्जा मतलब बनाँ धियाने एक प्रेपरेशन मतलब त्यारी तो दुझी ऑपर्चुन्टी जड़ी के ताम मिली होई ऑके चलो आज द्या लेक्चर स्टार्ड कर दे यहां अपना फर्स्ट एमसी क्यूज आपना हुन तक कर ले या त्याज 211 नंबर एमसी क्यूज आपा करना है ओके यह दे विच किया वट विल बीडी पीक वैल्यू एदे विच आप पीक वैल्यू क्यूज आपना प्रण्ट करना है वाशिंग मशीन रेटे अट वाशिंग मशीन देवेच वा ओ उन्न तुझ देखो कर देवेच सप्लाई के डी है आरमस आरमस वैल्यू दिया ने जडिकार देवेच प्लाई आ रही है ओ रमस होएगी ते यह देवेच ओन किन्ना किन्न है फार्मूला के वाइड करता है फ्क है फॉक्त आरव तुन मल्टिप्लाई करता है और मस वैल्यू देना ओके यह दून फार्मूले-दे लगा सकते रगए लाग लाग भुक्स ते वेच अलाग फार्मूले देते हो नहीं है इंसर टर्सिंग रहेगा 16 16 divided by 0.707 is equal to जे तुहीं अंडरूट 2 भी करना चाओ देजे इन्हों ही कर सकतेजे बट कन्फ्यूज नहीं हुना इन्हों मैं लगना करवाना था नू एक ना आजेगा जिए तुहीं अंड्रूट 2 4 professionally भाइट्वीच बाइट्यच सफेड़ कर दोगे मिनीं नहीं कर दो है कि फिस्ट दाट लिए किए i rapid फॉली क्या दियाना ही त्रेकिंट के दिज लिए वन भाइ टाइम पिरियड दे तेए टाइम पिरियड के नहां टता है सानुँ ते टाइम पिरियड की नहां दता है 0.05 x 10 raised 2-3 10 raised 2-3 ओके ते अपन की करांगे अपने पॉईंट थो बात किनिया 0 ने 2 उपर लेगे multiply by a minus 3 minus 3 दा मतलम दा उपर जाके plus 3 बन जेगा मलेव 3 दा मतलम दा 3.0 लगनी है हयार divided by 5 ठीक है cutting कर सकते हैं कर सकते हैं किनना आजेगा 20 एदा कि आजेगा वी हयार फ्रेक्वेंसी की नहीं है कि वी हयार हर्ट्स वी हयार हर्ट्स जानों 20 किलो हर्ट्स भी क्या सकते हैं ठीक है तो एदे सही अप्शन कि यह सी वी हयार हर्ट्स क्लियर हो गया नेक्स्ट अगर 2 incandescent bulb of rating 230 वोल्ट 100 वाट्स और 230 वोल्ट 500 वाट्स और connected in parallel across across the main ठीक है मतलब किया साथ यकोल दो बलब ने एक दी रेटिंग या गिया 200 वोल्ट ते उदी पावर है गिया 100 वाट्स ते दूसरे दी भी रेटिंग वोल्ट सेम है ठीक है वोल्ट सेम है ते 500 वाट्स है ठीक है इन्हों आप 203 वोल्ट ते connect करता ठीक है 2003 वोल्ट सप्लाई दिनार connect करता ते एदे विच रेखना है कि केड़ा बलब ज्यादा ग्लो करेगा केड़ा बलब ज्यादा ग्लो करेगा एदे वास्ते दे मैं ड्रेक्ट भी दा सक्दां कि 500 वाट्स ते बलब यह ज्यादा ग्लो करेगा पर आप इन्हों ए एक सो पांज पॉइंट आट्थों क्लियर एक सो पांज पॉइंट पॉइंट आट्थों क्लियर एक सो पांज पॉइंट आठों हो उन देखो कि जिदू रजिस्स्टंस जड़िया काट ग्रंट कुंकर और ट्यू दू ब्लो करेंगा क्लियर ओगया ओके नेक्स घाल बिच आफ दी फॉलवव्गिय तो ठीडिटी तु स्टोर चार्ज जांहें भीतिटी तू स्टोर शेलिटी तू ये ना हे विचो पर्द पर्शी से सिर ऑट कोंपोनेंट ये जड़ा फ्री य्टर्ण चाके JACKETT प्रmb ता मतलब किया कि उढ़ दर येए प्रनस फिर कहँ पर रहा थे का काट free electrons होंगे सब तो काट के चोंगे insulator देविच क्योंकि जेकर free electrons के material देविच होंगे crunch फिर ही flow कर सकता otherwise crunch जड़ा flow नहीं कर सकता ठीक है least number of free electrons के देविच ने insulator देविच ठीक है what is the SI unit of power ठीक है power दा unit के उन दा है what ठीक है ते एक और unit दा है flow upon time ठीक है energy upon time भी यह दा unit हुंदा है ओके इदेविच होंड वार्ट देता है वार्ट के दा unit है पार ठीक है crunch दा unit की है ampere और c by s voltage दा volts resistance दा ओंग clear चलो next दो सुस्तारा number what will be the resistance of register ठीक है resistance आपकेच मेयर करनी है ओम दी विच कोई register योदी resistance वेखनी किन्नी है यह तो current flow कारता पे आए 2 ampere ठीक है यह suppose करो साथ यको resistance है ठीक है यह दी विचो current के ना flow कारता पे आए 2 ampere ते इन्हों connect के ने volt दे source नाल कीता आया है 40 volt source दे नाल कीता आया है okay then the potential difference बट्वीन voltage दी गाल कर लो जा potential difference देड़ा दो पॉइंट आदे वेच बाओ किन्ना है 40 40 volt ठीक है तो यह दे विच आपका की करना है resistance find करना है यह दे विच की यह r is equal to v by i the formula लगेगा वी किन्ना है 40 volt ठीक है आई किन्ना है 2 ampere यह किन्ना जेका 20 ohm किन्ना आगे अंसर सादा 20 ohm अंसर आगे ठीक है next आगा capacitor consist of 2 ठीक है option की यह conductors separated by an insulator silver coated insulator ceramic plates and one mica disc ते D किया insulator separated by dielectric ठीक है यह जी साई जड़ी option है और की है option A ठीक है साई option है और केड़ी है A clear यह दे विच किया के साद यह कोल 2 metallic plates हुन दिया ने ठीक है जिन्हों आपका conductor के ने यह बर क्योंकि metallic plates ना मतलब किया कि ओदे विचो current flow कर सकता है ठीक है दो metallic plates ने उन्हों आपा separate कीता है इंसुलेटर ते ना ठीक है एदे विच किया insulating material ठीक है insulating material केड़ा हो सदा paper भी हो सकता है then mica भी हो सकता है ठीक है air भी हो सकता है कोई material ठीक हो अपना ले सकते हैं ठीक है के capacitor की है capacitor consisted of conductors separated by an insulator ठीक है इस इंसुलेटर नों dielectric भी बहुत ने ठीक है dielectric भी बहुत ने ठीक है dielectric भी बहुत ने डाई दा मतलब ठीक है के दिवेचे store होएगा जेड़ा अपा medium यूज कीता है ठीक है medium केड़ा होएगा dielectric ओच पेपर भी आ सकता माइक का भी आ सकता air भी आ सकती है clear एच कोई problem थे नेक्स्ट है का the resistivity of electrical conductor is affected by ठीक है एदी option की all of above all of above मतलब temperature भी चींज होएगा ते resistivity होएगी जो ते आपा pressure भी अप्लाई करांगे फिर भी resistivity effect होएगी जो composition मतलब केड़ा material है aluminum दी जगा ते आपकप पर रह दें resistivity ताम ही change होएगी clear ओके एदा किये all of the above ठीक है resistance ते resistivity तान मैं दूना चे फरक दस्या होया है ते resistance जड़ी हो लेंथ थे भी depend कर दिये ते area of cross section ते भी depend कर दिये थीक है resistance जड़ी हो लेंथ थे भी depend कर दिये ते area of cross section ते भी depend कर दिये ये चीज ताते आ रखना है but in case of resistivity temperature ते composition जहां कई वर यह आएँदा वा nature of material भी आएँदी option ठीक है नेचर ओफ मटीरियल भी आई इंदी यह ए ते भी डपेंड कर दी यह मलब कॉंपोजिशन ते यह दुन्यों सेम सेमी नहीं ठीक है इनना ता मतलब सेम सेम यह नहीं आवे के तुसी यह थे अधे इस्थ कॉंपोजिशन नूं जादकार लो थे नेचर ओप मटीरियल आजे तो ही को कि सार ने गलत करवाता जा मतलब यह करवाया ही निया यह थोड़ा जाओ थे तानूं कॉमन सेंस यूज करनी पहेगी के आज ही जे इस्तरा मी हो सकती है ओके दैन ग्वेस्टिन नंबर ओफ साइकल्स कंप्लीटेड बाया एन एसी कॉंटिटी इन वन सेकंड इस कॉंट ठीक है एक सेकंड़ वेचा किन्ने साइकल कंप्लीट हो एक उधे उद्यकुन की बूल देंए ठीक है नंबर ओफ साइकल्स completed by an AC quantity in one second is called frequency, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जिनने cycle, होन विखो, होन फ्रिक्वेंसी की उन दिया, आनलो जड़ी power frequency की निये 50 Hz है, जड़ी कर आदे बेचे supply आ रही होदी frequency की निये 50 Hz है, 50 Hz है तो, एदा मतलब कियो है अबा, कि 50 cycle जड़े या, ठीक है 50 cycles cycles की उन देने देखो positive cycle ते negative cycle दो मन मला के एक cycle बनना है ठीक है फिर positive cycle ते negative cycle दो नन मला के एक cycle बनना है ठीक है ते यह ता मतलब की होया कि 50 cycles जड़े या वो एक second दे वेचे complete हो रहे ने 50 हर्स दा मतलब की होया कि 50 cycles जड़े या वो एक हर्ट एक second दे वेचे complete हो रहे clear 50 cycles जड़े या वो एक second दे वेचे complete हो रहे यह ता मतलब की हो गया the number of cycles completed by an AC quantity in one second is called frequency clear हो गया ना एचे कोई दिक्कत नहीं आ रही ओके देनने का which is the component in terms of electronics passive component in terms of electronics ठीक है अपा देखो active component electrical देवेच भी पड़े या ते passive component भी पड़े या ठीक है होना अपां गल करनी हां electronics देवेच लेक्ट्रोनिक्स देवेच एक्टिव थे passive component दी की definition दी ठीक है component ठीक है ठीक है थोड़ा एक साइटे कर लोगी ठीक है ठीक है component ठीक है होन एह है गया electrical component तो एह है गया electronics electronics देवेच जेड़े component चूँज करने है ठीक है ठीक है होन इन्हां दुमाँ देवेच एक्टिव थे passive जेड़े लागी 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 देने इन्हां definitions लागी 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 ने एलेक्ट्रिकल एनर्जी ठीक है ते passive component यहां देने विच रसीव एनर्जी विच रसीव एनर्जी जेड़े अनर्जी नूर्सीव कर देने उन्हां आपकेने passive component रसीव एनर्जी ठीक है होन एदे विच किया एलेक्ट्रोनिक्स दे विच active component केड़े हन देने जेड़े capable हन देने signal नूँ amplify करन देले विच जेड़े signal नू amplify करन देली capable हन देने ठीक है electrical signal ओके electrical signal एलेक्ट्रीकल सिगनल ठीक है ते पैसिव फेर केड़े होन गे विच आपनोट केपेबल ओफ विच आर नौट केपेबल ओफ एम्प्लीफाइंग एलेक्ट्रीकल सिगनल केपेबल ओफ एम्प्लीफाइंग एलेक्ट्रीकल एनर्जी एलेक्ट्रीकल सिगनल ठीक है मतलब कि यहां कि दोना देविच डैफिनेशन से लाग लाग ने एक्टिव केड़े होगे लेक्ट्रीकल देविच जेड़े ये लेक्ट्रिकल नर्जिन्यों सप्लाइई सरकीड न्हीं है चीब होगे ये नर्जीन्ह थायनिक्त आप पीजिस्टर नहीं आजओ Caribbean एक्टिव आक्टिव हो ट्राइक यह सारे कंपोनेंट आजनेंगे पैस एक्टिव दिविच क्लियर एच कोई प्रॉलम थे नी ओके देन दी यूनिट ऑफ टू पार इस गीवन एस ठीक है तेंटरा निया पार उन दियाने मैं देखो हार लेक्चर देविच तानु सम्झाओं भावे आमा मेरा में मू ठीक है एता जिड़ा यूनिट हुन्दा है ठीक है यह हुन्दा है वाट की हुन्दा है वाट एक कुंदी यह रेक्टिव पार ठीक है रेक्टिव पार एता जिड़ा यूनिट हुन्दा है यह हुन्दा है वार वी ए आर ठीक है के लाड़ो एम लाड़ो लाग ची एक कुं पार, अपनेट पार दा यूनिट की हुन दाए, VE, clear हो गया, तो एदा फिर सही option की हो एगी true पार दी, what, की हो एगी, what, next आगा, which of the following, which of the following element has maximum electric conductivity, silver, इन दे जो silver वा, जिरी maximum electric conductivity हुन दी है, clear, next, two inductance of 1 henry and 3 henry, henry जो नट है, inductance था, are connected in parallel, ठीक है, are connected in parallel, ठीक है, two names, sorry, इन्हों आपा parallel दे, which connect करता है, ती equivalent inductance is given as, equivalent inductance आपना calculate करने है, 1 henry या, एक ही है, 3 henry, तो टोटल जेडी inductance हो एगी, जिन्हों आपना equivalent inductance कहता है, एक ही हो, कि देखके बुला जेगी, 1 into 3, ते 1 plus 3, ठीक है, कि निया आगी, 3 by 4 henry, 3 by 4 henry, option है, a option, एक ही, correct option होईगा, नेक्स्ट आगा, ohms-la is not applicable to, semi-connector, ठीक है, जड़ा semi-connector देते है, ohms-la नहीं apply होंदा, ओके, क्योंकि ohms-la देवेच की होंदा, जड़ा क्रंट voltage दे, directly proportional वदेगा, बट, in case of semi-connector की होंदा है, क्रंट जड़ावा, ओ, directly proportional नहीं वर्दा, non-linearly वर्दा है, ठीक है, एदे वेच, linear क्रंट वदेगा, ठीक है, एदे वेच, non-linear, त्रीक के दना क्रंट वदेगा, ठीक है, non-linear, ओके, नेक्स्ट आगा, temperature coefficient of resistance is negative far, ठीक है, positive temperature coefficient भी तांदस्या ही, ते negative temperature coefficient भी में तांदस्या ही, ठीक है, जड़ो resistance वदन दे नाल, ठीकने के यौनर टेंप्रेचर हाएग टेंपड़रेचीफ यूसेटेंट पॉखिशेंट और रिशिस्टंस जिण में जांड़रेचीफ त् concealed रेशेंट्परेचीफ कृष्चा多 searches तो उन्हों आपके कहने नेगटीव टेंपरेचर कोफिशेंट ओफ रिजिस्टन्स ठीक है इना चुकेड़ाई कार्बन कार्बन एक इतना ना मटेरियल है जेदा टेंपरेचर की हुन्दा है टेंपरेचर कोफिशेंट ओफ रिजिस्टन्स नेगटीव हुन्दा है क्लियर ओक सबस्क्नाकर hm नेक्स्ट आगा वां तेनर शीस्टंस ने पांच दनास ते पंध्राहों गये जनन। गर्चनारयर काने केता है तो इस आगे क कंभाइन्स च दक्ढाये स्था है ओम्स फार्फाइंट का है ठीक तेनर रिस्टंस ने पहले रिस्टंस यह पांचोंग दी दुज्जी रिस्टंस दासोंग दी तितिज्य रिस्टंस केडिये 15 ठीक है यहनु पैरल्लर दे वेच कनेक्ट किता है अपपा हों यह वेच वेखना और एक्विलेंट फाइंड करनी है टोटल रिस्टंस चेडियो फाइंड करनी है एक ना जेगा 1 by r equivalent is equal to 1 by r1 plus 1 by r2 plus 1 by r3 एक ना जेगा r equivalent is equal to 1 by 5 plus 1 by 10 plus 1 by 15 एदा उन्हें अलसीम लबाँगे एलसीम करना आजेगा इदा एलसीम आजेगा एलसीम लेयाके इस आठीकोल की आजेगा 6 plus 3 plus 2 divided by 30 ठीक है 30 एदा एलसीम लेयाके ना आगे 30 आगे ठीक है एक ना जेगा साठीकोल क्या साठीकोल की आजेगा ती बटा 11 आजेगा ती बटा 11 आजेगा ती आजेगा एदी वैली के नी आजेगी दो पॉइंटalenle के नी आ जाजेगी 2.3 ओम डी जडिया एदीक च्रेक टॉक्शन है नेक्ट किया, dash has zero temperature coefficient of resistance, manganine, manganine जेडा एके दना मटेरियला, जेदी, negative, zero, zero temperature coefficient of resistance हो जा, ठीक है, मलो temperature बदन दिनाले, तो कोई फेक्ट नहीं पाइंगा, नेक्स्ट एगा, when two capacitors are connected in series, their total value of capacitance, same रहेगी, cut रहेगी, वदेगी, जा इन्ना चो कोई बनी, ठीक है, remains same, reduces, increases, ओके, ते आपा उने इन्नों सब्तों पहला, ते calculate करके देख देख धे हैं कि जिदू आपा इन्नों parallel चे connect करते हैं, हाना, capacitance में, ठीक है, दो parallel चे connect करते हैं, ते फिर सादे खुल की होंदा है, C equivalent के दे खुल आजेगा, C1 plus C2, ठीक है, जिदू आपा इन्नों parallel चे connect करांगे, की आजेगा, सादे खुल, C1 plus C2, ये उल्टन दा ना, थोड़ा जा, parallel दे case देवेच, ठीक है, जिदू आपा इन्नों series देवेच connect करांगे, तो फेर की होएगा, C1 into C2 divided by C1 plus C2, ठीक है, की होएगा, जिदी, येदी, टोटल equivalent resistance हा, ओकिया, capacitance से दी किया, जिदू इन्नों करांगे, ओकिया, reduce होएगी, कट हैगी, okay, series देवेच मालों दे, दास capacitor series देवेच लगाएगे, जिदी, वैल्यू आगी या, 50 µF, तो फेर की होएगी, ये, रेक दी, वैल्यू, मालब कोटल किन्नी राजेगी, पांज माइक्रो फेरड, किन्नी राजेगी, पांज माइक्रो फेरड, तो ये, इत्थ ही parallel आएँदा, ठीक है, इत्थ ही parallel लिखे आएँदा, फिर क्यों आही, फिर increase होज़ना है, मालब ये, इंडक्टर, ते कपैस्टर वाड़े कि ये, तो थोड़ा ये, उल्ट चाल दाएँ, ये थे तुही तिया रखना है, नेक्स्ट अगा, लिखे तो क्यों आएँड़ा ये, ऐउड़े स्पॉलाई काल कभी ओंड़ाएँ, ऊचल, मर१े कहिए ना और शिल्टो, ये ऐज आखा मॉए, ये स्पॉन दे आम देपके ये, आरमस और मर१ु मालेँ अड़े है, in any element is known as Krunt. की कन देने? Krunt केन देने? की बोल देने? Krunt. Okay. Next, determine the power in watt of a lamp 220 volt when the resistance of lamp is 100 ohm. ठीक है की फार्मूल है? P is equal to V square divided by R. ठीक है? V square केन देना है? 220. Okay. ते 100 ohm केन देना जेगा साद एकूल? 444 watt. 444 watt. CE option is the correct option. Next, what is the average value of DC voltage having a peak value of 25 volt? ठीक है? DC वाले के एस देवेच एक चीज़ समझनी याँ. जेड़ी यदी RMS वेल्यून दिया DC देवेच. ठीक है? V RMS लाड़ो. जेड़ी यदी average value वेल्यून दिया. जेड़ी यदी peak value वेल्यून दिया. तिन्ने value एक दुझे दे सेम ओन गया. ठीक है? तिन्ने value सेम ओन गया. मतलब को जे average value पच्ची है ना, ते फेर peak value वी पच्ची होए. जेड़ी जगाते RMS value देन दे ताम ही सेम रहना है. DC दे वे ये values एक दुझे दे ब्राभ्वरून दियाने. क्लीर हो गया? एचे कोई प्रावलम थे नी? Next. What will happen to the resistance of mica if there is an increase in the temperature? जेकर आपा माइक के, माइक का दा temperature बदा मांगी, ते की effect पाएगा? माइक का बेखो material केड़ा है, माइक का एगा जे insulating material. ठीक है? ते insulating material जेड़ा हुन दाए, उधा temperature coefficient of resistance की हुन दाए negative. मतलब किया का जेकर माइक का ते temperature बदेगा हुदी resistance कटेगा. ओके? यह तुछ देख लेना है. यह ता मतलब कि यह दी B option is the cracked option. Next. A hot wire supply, 100 kilo joule in 10 minutes. What is the potential difference in volt across the wire? When the current is 2 ampere. When the current is 2 ampere. मतलब किया है यह दे बेच्च के heat sun किन्नी मिल दी पाई है? Heat h किन्नी मिल दी पाई है? 100 joule, 100 kilo joule. मतलब 10 raise the power 3 joule. ओके? ते time किनना है? ताइम है का T is equal to 10 minute. जाँ फिर 600 seconds. ठीक है? Second देवेच आपा time लेना. Crunt. Crunt I ampere. 1, 9, 2. ठीक है? ते होने देच calculate की करना होने heat के दे equal होन दिया? Heat होन दिया equal VIT ठीक है? VIT के दे equal होन दाई power दे. H के दे equal होने? P into T. P into T दे equal होने. ठीक है? ते एदे बेच होने साड़कोल की आगया है? H is equal to P into T. Clear? P into T. Heat के दे equal होने power divided by time. पावर के दे equal होने? H divided by time. H किनना है? Heat किननी है? 100 into 10 raise the power 3 divided by time किनना ही 600. Cancel. Cancel. ठीक है? साड़कोल की बचया फिर. एक कही होने दासदी पावर 3 ता मतलब दा एक कही होने बटा 6. किनना आजेगा? 500 बटा 3 वाट. ठीक है? एन्नी पावर आगी है. और आपा voltage फाइंड करनी है? voltage के दे equal होने दिया? voltage के दे equal होने आएगी? P divided by I. ठीक है? P divided by I. P किनना आए 500 बटा 10, I किनना आए 2. I किनना आए 2. एद दहीं है ना? ते ए फिर साड़की आजेगा? is equal to 500 divided by 10 गुणा 2. किनना आजेगा? ये दिकटिंग करांगे टाइसो आगया? टाइसो बटा 10. ते ए आजेगा 83.3 वोल्ट. ठीक है? ते एजेगा 83.3 वोल्ट. मालोग बी ऑप्शन जड़ी है, ग्रेक्ट ऑप्शन होगी. बी ऑप्शन की है, ग्रेक्ट ऑप्शन है. ठीक है? नेक्स्टा का calculate the value of maximum shape current that can flow in a 50 ohms 4 watt resistor. 4 watt resistor. टे क्रेंट के दिखकोलों, क्रेंट नूँ अपका calculate करना पावर के दिखकोलों दीक्यों का पावर देती हो यह ना? आई स्क्वेर आर, आई स्क्वेर आर, ते आई के दिखकोलों आजेगा? अंडरूट पी डिवाइड़ बाए आर, पी किनना है 4, ते आर किनना है 50, आर किनना है 50, यह किनना कैसा दिखकोल? के 1 था, तु ठीक है अंडरूट फाइंडरूट करा एका 5 अंडरूट तु ठीक है, ओदे ऐस्ष5000 ने कीनना है तो फैक्टर बनाले उपके ईकपार, ते रतीक है, त्यक्वाइड़ आणेडरूट तू इंटو अंडरूट तू, फाइफ अंडरूट तू अंडरूट अंड इन्नी करन्ट दी वैलियो आजेगी, I is equal to, जदो इन्नों काल्कुलेट करांगे, I is equal to 0.28 Ampere, 0.28 Ampere, ठीक है, यह option जड़ी, यह दी, correct option. नेक्स्ट अगा, what will be the power consumed by the register of 5 kilo ohm connected with a source of 30 volt, source of 30 volt. पावर फाइंड करन्दा की काल्कुलेट, फार्मुला हम दाहे कितना इन्नों काल्कुलेट कर दें, P is equal to, V square divided by R, ठीक है, R दी वैलियो गिन्य है, 5 kilo ohm, ओके, तो V गिन आए, 30 into 30, square क्या ना, इस करके, तो इस आट गोल किन्नी वैलियो आजेगी, 900 बटा, 5 गुणा, 10 दी पा किन्ना आजेगा, 100 C milliwatt, V option जडिया, cracked option है, next अगा, unit of conductances, ठीक है, एदा, मोह भी उन्दा आजे, Siemens भी उन्दा आजे, मतलब किया, C जडिया, the cracked option है, both, okay, both, मला दून्न है, next अगा, which material have negative temperature, coefficient of resistance, silicon, silicon, ठीक है, silicon, एक semi-conducting material है, बक्की जड़े तेन माटीरियल ने, brass, copper, aluminum, a conducting material है, okay, silicon, next अगा, which is known as electrical inertia, B, inductance, inductance, ठीक है, inductance, 10, okay, next अगा, the resistance of parallel circuit, consisting of two branches, 12 ohm, if, if the resistance of one branch is 18 ohm, what is the resistance of the other branch, मला तोटल जड़ी resistance है, ओ है गिये, 12 ohm, वो कि निये, 12 ohm ही, ते एक branch दी resistance जड़ी है, ओ है गिया, 18 ohm, ते आपां दुजी branch दी जड़ी resistance हाँ, काल्कुलेट करमेंगे, ठीक है, मानने लो, एक सरक्ट दताए साथ नू, ठीक है, एक दी अगी 12 ohm, ते एक दी अगी 18 ohm, ठीक है, एधी 18 ohm, ते टोटल यह, ओ है गिया 12 ohm, ठीक है, एधी आपां resistance हाँ, काल्कुलेट करने है, कितना काल्कुलेट करांगे, साड को टोटल रिस्टनस आओ देती होई है ठीक है कि निया गी एक बटा बारा है इसी कल टू इसी कल टू वन बाइ आर वन मानलों ही फाइंड करनी है एक ही आगी साड को आटू की निया अठारा देती होई है आर्टू की निदित्य यह 18 ओके ते हुन 1 बाई आरवन एक दीख विला जेगा या जेगा 1 बाई 12 माइनिस 1 बाई 18 1 बाई 18 ओके ते एक किनना जेगा फिसर को 18 माइनिस 12 डिवाइड़ बाई 216 किनना आगया 6 बटा 216 ठीक है किनना जेगा एक बटा शत्ती 1 बाई आरवन किनना जेगा एक बटा शत्ती तेनु जिद्वाइड़ पस्दा करके लिखा कि आजेगा आजेगा आरवन इस इकल टू शत्ती ठीक है 36 ओम जडिया यह सदर राइटंस रोएगा ठीक है नेक्स्ट आगा आजे आप 40 वाट बलब इस कनेक्टे इन सीरिस विद रूम हीटर ठीक है इफ 40 वाट बलब इस रप्लेस्ट बाई 100 वाट बलब ते हीटर दी आउट्पूट ते की फर्क पाएगा मतलब 40 वाट बलब जड़ावा रूम हीटर दे सीरिस दे वेच कनेक्टड है तो जेकर आपा 40 वाट बलब नूर प्लेस कर दिए 100 वाट बलब दे नाल ते हीटर दी आउट्पूट ते की फर्क बाएगा बदेगी यह कटेगी यह दली की करांगे आपना पहला ना रिजिस्टंस वेख लेंगे है ठीक है आरवन आरवन कड़ें दा फार्मुला की अंदा वी स्केर बाए पी ठीक है भी स्केर बाए पी ठीक है पहला की इसी 40 वाट दे बलब ना आपका काड़ेगी वेखिया से आजेगा पोईट जीरो वन वी स्केर ओं ठीक है मतलब किया कि जड़ी रिजिस्टंस है वह वह लेंपदी काटे चेकर रिजिस्टंस काटे हुई ते हंडर्ड वाट दे विचो क्रंट ज्यादा फ्लो करेगा जैंड्र वाल्ट वालब दे विचो ज्यादा क्रंट फ्लो कीत दो सब्सक्राइब नमबर की कहने था कि इफ वायर ऑफ कंड़क्टर ऑफ पॉइंट टू ओम रिजिस्टंस इस डवल्ड ठीक है कोई वायर है वोदी मतलब सिर्फ लेंथ देती है उन्हों डवल कर दिया तो डिर्जिस्टंस किन्ही हो जेगी विद्जिस्टंस किन्ही हो जे जे लेंथ के नहीं करती है डबल करती है क्लियर तो इन्हों हुझ आपकैल्कुलेट करिया आज्च्छे गाल्तू डिवाइड र 1 ठीक है ऐल 1 डिवाइड भाई एल 1 ठीक है ऐल 1 देना अलेल 1 केंसल ठीक है और, तू, मुल्टिप्लाइबाई बाए र 2 इस इकल टू, आर 1 म नहीं देती सी 0.2 ohm किन्हीं है 0.2 ohm तो इन्हों मल्टिप्लाई किता है कि ना है 0.4 ohm मतलब किया कि जेकर आपा लेंद्ध रूँ डबल करता है युद्धी रिजिस्टन्स भी डबल हो जेगी और रिस्टिविटी ते की एफेक्ट पाएगा रिस्टिविटी ते कोई एफेक्ट पाएगा कोई भी रिजिस्टिविटी क्योंको मेटीरल दी सेम रहनी है जिदो तक टेंप्रेचर जा नेचर ओप मेटीरियल जड़ा हो नहीं बदल है जाना नेक्स्ट है का इलेक्टरक फिल्ड इंटैस्टी इस अ क्वाउंटिटी ओव वेक्टर ठीक है वेक्टर क्वाउंट्रेटिविटी नेक्स्ट किया वीच ऑफ़ फॉल्विफ इस नौट बाइलेटरल एलिमेंट वो हुंदा है कि जेदे विच्चों दोनों डेक्शन से वि thekin to the margin ft अभी आधा ऊंसंत क्रें जो करेगा है क्लिर नेक्सिफ वोल्टेस ला इस कंसेंड भी ठीकर के इन उलद सबँदे थे ठीकर उनों अपन पड़दे ना कि जिनने teoится डॉलिश ड्रोप उन-देया ओक के इकवल देने किर्शोफ लादे वेचे जिन्नी EMF होगे हैं जहां इतना पढ़ देने algebraic sum of EMF जिनने total EMF ते source लगिया है प्लास जिनने उधे वोल्टेज़ ड्रॉप हो रहे ने ओक एधे एकवल उन देने 0 ठीक है ओके यह दा मतलब किया बोथ A सब्सक्राइब दोना थे कंसर में दोना थे कंसर में क्लियर यह देखो कोई प्रॉलम थे नहीं वैसे आज सब्खेने numerical एधी प्रैक्टिस ना राज जुरूर करते रहे हों नेक्स्ट है गा दी आरमस वेल्यू ओफ और साइन वेव इस पीडिए इस पीक वैल्यू वह तन दस्टे यह आई पी कपां किदा घडनी यह दो तरीक के दस्टे यह कते अंडूरूट तून मल्टिप्लाइब करतांगे आई आरमस देना आई आरमस देना एक कपां आई पीक करांगे आई आरमस डिवाइड़ बाए पॉइंट सैमन जिरो सैमन तुसी किसे भी फॉर्मुले दिनाल कर सकते हैं किना जेगा एक सो एक ताली ठीक है जे तुसी एन्नु में करोगे ना तो भी टाड़ा सेम अंसराएगा कोई तो ही फॉर्मूला जड़ा अप्लाई कर दू कोई यह दिक्कत नहीं है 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 ए क्लियर नेक्स कर दिवाइंड दी कंड़क्टंस ओफ शौर्टस असे अर्ट जो अन्डर वोल्ट विच रिजल्टिन अशॉर्ट सर्केट करेंट आफ फाइफ फाइफंड अंड़ अंपीयर 500 आंपीयर अपा अंड़क्तम्टंस कर नहीं है केंद के किंदा किंददी यह रासीप्रोक्ल आ और जिस्तन्सीं ओंद यह रासीप्रोक्लों आल्च वेगी और इसंतrocket क्रणटन रोक दिया दे अधकेंद इस प्रिवाइड कर दिया इस ऑफर चर्दिया सानी दें डिया क्रणटन फूर हों से ते फिर एस एस गी सीमन्स ठीक है क्योंकि जोने टेड़ा कंडेक्टन सा सीमन्स हुंदा है ए ओप्षन जड़ी ताड़ी क्रेक्ट ऑप्षन है ठीक है नेक्स्ट आगा डिमेस्टिक सप्लाई ओफ 220 वोल्ट 50 हट्स सिग्निफाइब स्ट एट इपीख वैल्यू ऑफ दीव वोल्टेज वेफों ठीक है एक चांपा पीक वैल्यू करने है सेम ओही चीज है क्योंकि ट्मेस्टिक सप्लाई ने दस्याया है उन्हें यह इन्हीं दस्याय कि सप्लाई केडी है उन्हें चरकें केड़ी ये आरमेस वैल्यू एये जहां फिर पीच वैल्यू है जान पीच आर्ट ये ठीक है इतर तो यह आप देखना करा प्रहूंपलाई आ रही है जा अप्लाइंस से जिड़ा क्रणट फ्लो करता है वो रमस वैल्यू है थिख पीच फिर सेम फॉर्मुला लगा दो कि आएगा पीक वैल्यू फाइंड करनी या अन्रूट 2 इन्टु वी आरमस यहां फिर आई पीक इस इकल टू आई सॉरी वी आपा फाइंड करना ना वी यह थे आएगा वी पीक ठीके आई आरमस डिबाइड़ बाइ अन्रूट 2 किन आजेगा अन्रूट 2 भी लेख सक देनू सॉरी अन्रूट 2 नहीं थे आएगा पॉइंट 707 क्लियर एक पॉइंट इक ताली गुना दो सो भी ठीक है ते दो सो भी डिवाइड़ अपाइड पॉइंट 707 किन आजेगा तेन सो दास वोल्ट इदा भी किन आजेगा तेन सो दास वोल्ट ओके वी ऑप्शन इस ती क्रेक्ट आप्शन टिन त्यक्या नेश्ट अगल पावरर फैक्टर ऑफ प्योर इंड़क्टरीू जीरो ठीएड़ यह 6 टूरर तेड़ प्योरेदactiv, यह जिद्धिवर में आफ़ तरफ यह दावक्टो तीक तो यूनुर्व ना सिंगजयू जींटरीू से तो यूनुरू यह करता है ज्यड़ी पावर एब्सॉर्ड करता ना प्यों अलाब इसीपेड नहीं करते और टेकल्प नहीं करता यह थीका यह दुन्यों जड़ी पावरणू की करतें ने सिंपली डॉर काथे मतलब डिशी पेड निकरदे ऑंद अंप्जी नोग लोग है तो आ खर दो सारे झाल झाल